Friends, I am Sunil Talreja from Talreja English Speaking Classes. I am an English trainer. Friends, आज का हमारा वीडियो word power से related है. कि word power हमारा अच्छा कैसे हो, कैसे words को याद रखा जाए. Friends, English में जितने जदा हमें words याद होंगे, जितना अच्छा हमारा vocab होगा, शब्द संग्रह होगा, हमारी English उतनी अच्छी होती है. अब कई बार हम words याद तो करते हैं, पर फिर भूल जाते हैं, तो words को याद करने के एक trick होती है, कि उनको कैसे याद करें, अगर हम उनको समझ के याद करें, तो फिर वो मिल में समय तक याद रह सकते हैं. For example, rice का मतलब होता है चामल, आपको ये word आता है. अब देखो, इससे दो words मनाना हम सीख सकते हैं. बिटन राइस और पफड राइस. बिटन राइस मालब होते हैं पोहे, और पफड राइस मतलब होते हैं परमल. पफ मालब क्या होता है? फुलाना. तो चामल को अगर फुलाएंगे, तो क्या बनेंगे? परमल. पफड राइस. इसी तरह बिटन राइस, बीट मालब होता है पीटना, किस तरह से कि वो फैल जाएंगे? तो बिटन राइस चामल अगर फैलेंगे, तो क्या बनेंगे? पोहे. तो बिटन राइस का मतलब क्या हो गया? पोहे. इसी तरह कई वर्ट समय से लेंग कर सकते हैं. फर एक्जांपल, A, C, H, E. एक मतलब होता है दर्ध. अब देखो, इससे कितने वर्ट समय लेंग कर सकते हैं. एक मिंस दर्ध. अब इसके पहले हम कोई भी पार्ट ऑप बोडी लगा दें. जिसे हेड मतलब सिर होता है. तो सि इसी तरह बैक, बैक क्या होता है? पीट, पीट में दर्ध, बैक एक, बैक पेन भी बोलते हैं. इसी तरह पेट में दर्ध, पेट मलब क्या होता है? स्टमक तो इससे बन जाएगा स्टमक एक. कई लोग तो बोलते हैं कि पेट में हेडेक हो रहा है. तो इसका मतलब हेडेक म होता है और जंक क्या होता है रदी सीजें फालतू चीजें खराब चीजें गबाड तो जंग डीलर का मतलब बन जाएगा कबाडी अगला वड़ देखते हैं blind following follow मतलब क्या होता है किसी का अनुसरन करना पीछे-पीछे जाना और blind अंदरुप से बिना सोचे समझे जाती है तो blind following मतलब भेडचाल का मतलब क्या होता है कि एक भेड़ कहीं जाती है तो सारी पेड़े उसकी पीछे चल पड़ती है उनको नहीं पता है कि कि हूँ जा रही है तो भेडचाल word हिंद्वें ऐसे बना तो इंगलिस में उसको बोलेंगे हम blind following एक और वर्ड है, forget, forget मतलब आपको पता है, भूलना, अब इससे एक वर्ड बन सकता है, बलककर, forgetful, ठीक है, next वर्ड famous, बहुत ही famous है, ये वर्ड आपको पता ही होगा, famous मतलब प्रसिद्ध, अब इससे हम दो वर्ड और बनाना सीखते हैं, fame, fame मतलब प्रसिद्धी या यश, fame famous, चीक है, अब इसका negative बनाना हो, बदनाम करना, तो D आगे लगा दे, D E, defame, defame का मतलब हो जाएगा, बदनाम करना, पर देखिए, wood cutter, wood क्या होता है, लकडी, cut, मतलब काटना और cutter, काटने वाला, तो wood cutter का मतलब क्या हो जाएगा, लकड़ा आरा, snake, charmer, snack, सांप, उसको चा काम करने वाला, वश्मे करने वाला, सपेरा, तो नया वर्ड बना, snake, charmer, next वर्ड पर आते हैं, cock shore, बदब पक्की बार, जिसका होना, निश्चित है, this is cock shore, means, it will definitely happen, अब ये वर्ड कैसे बना, cock मतलब होता है, मुर्गा, उसका बांग देना, सुबे को बांग देना, पक्का है, shore है, तो इसलिए वर्ड मना, cock shore, एक और वर्ड देखते हैं, cock id, eye, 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 eye वाला, और किस तरह के आँक साथ हो वाला, cock节, मुर्गे जेसी आँक हो वाला, یने हिंदी में एक वर्ड आपने सुना होगा, भेंगा, या धेरा, जो देखता कहीं होरे, उसकी नजर कहीं और होती है कहीं पे निगाएं कहीं पे निशाना तो कॉक आइट का मतलब क्या हो गया भेंगा या देरा एक और वर्ड देखते हैं हश मनी मनी मतलब क्या होता है पैसा हश मलब चुप रहने की मनी चुप रहने की कीमत तो मतलब रिश्वत ब्रैप ब्रैबरी चुक है तो हश्मनी, to keep his mouth shut. Next word, war पता है आपको युद्धो होता है, तो war से बनता है warrior, means युद्धा. Next word देखते हैं, sun stroke या heat stroke, stroke मतलब क्या होता है, प्रहार, और sun मतलब सूरज का प्रहार, यहने, लू लगना, ठीक है? तो heat stroke या sun stroke, इसका मतलब क्या हो गया, लू. अगर इसको war बनाना है, तो इसमें get लगाना पड़ेगा, बाहर मत जाओ नहीं, तो तुम्हें लू लग जाएगी, तो क्या बोलेंगे, don't go out या outside, otherwise you will get sun stroke. Next word देखते हैं, stone pelting. Pelt मतलब होता है fake ना, और पत्थर फेकना मतलब क्या हो गया, पत्राओ. तो stone felting का मतलब होता है, पत्राओ. Next word पे आते हैं, idioms भी इसे बना सकते हैं, idioms क्या होती है, महावरे, phrases. जिसे a fair weather friend, fair weather friend, इसका मतलब होता है, मतलबी दोस्त. अब यह word देखो कैसे बना? Fair, अच्छे समय का, अच्छे अच्छा या ठीक करें. वेदर मतलब मौसम, अच्छे मौसम का दोस्त. मतलब जब इस्ततिया अनुकूल हो, favorable हो, तब तो friend हो. और जैसे ही मुसीबत आ जाए, तो छोड़के चला जाए, तो क्या हो गया? मतलब ही दोस्त हो गया. Next word देखते हैं, red tapism. Red tapism का मतलब होता है, लाल फीता शाही. अभी हिंदी में भी थोड़ा कठीन word है, पहले समझाना पड़ेगा कि इसका मतलब क्या होता है. लाल फीता शाही का मतलब होता है, जो सरकारी कारियों में कई बार अनाश्यक देरी हो जाती है. अन्नेसरी जो डिले होता जाता है, उसको बोलते हैं लाल फीता शाही. और ये इंडिया में कई बार बहुत देखने को मिलता है. अब देखेंगे वर्ट कैसे बना? रेट टैपिसम. टेप, टेप मलब फीता. रेट टेप, लाल फीते से बान देना. कि ओफिसेस में कोई फाइल आती है, तो उसको क्या करते हैं, लाल फीते से बान देते हैं. तो उसको खोला तभी जाता है, जब कुछ हश्मनी दी जाए, कुछ पैसे दिये जाए, कुछ रिश्वत दी जाए. तो ये वर्ट बना, रेट टेपिसम. नेक्स वर्ट देखते हैं, स्वेटर आपको पता है, अब ये वर्ट कैसे बनाता? स्वेट से, स्वेट मदलब होता है, पसीना, तो स्वेटर पसीना करने वाला, गर्मी करने वाला, तो फ्रेंट्स यसे बहुत सारे वर्ट्स आप लर्न कर सकते हैं, और आगे दुसरे वीडियो में हम उन पे और डिस्कस करेंगे, थैंक्स पर वाचिंग,